यह चप्पल चोर लोग इतने निचले स्तर के हो चुके हैं कि जो डेवलपमेंट हुआ है वह कभी भी गोदी मीडिया को नहीं दिखेगा, वह मैं आपको दिखाऊंगा। नमस्कार। मोदी के आने के पहले ही महाराष्ट्र में डंका बज गया है, विपक्ष की बोलती बंद हो गई है। महीने में मुंबई दौरा नरेंद्र मोदी जी ने दो बार किया। यह बड़ा कदम महाराष्ट्र की जनता के लिए कुछ बड़ा होने वाला है और विपक्ष चारों खाने चित होने वाला है। आज इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि कैसे नरेंद्र मोदी जी महाराष्ट्र के सारे विपक्षी दल का खात्मा खुद ब खुद हो जाएगी। यह करना नहीं पड़ेगा नरेंद्र मोदी जी को। बीजेपी शिंदे फडणवीस की सरकार जो काम कर रही है उससे इस सरकार को, विपक्षी दल को खत्म करने के लिए ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। महाराष्ट्र की जनता काम को देख करके खुद विपक्षी दल का खात्मा कर देगी। शरद पवार राजनीति के संकट मोचन माने जाते हैं, लेकिन आज शरद पवार के ऊपर जो खुद जो संकट के बादल मंडरा रहे हैं, वह क्या इस बादल के घने अस्तित्व को खत्म कर पाएंगे? अपने ऊपर हो रही जो मुसीबत है, परेशानी है, उन सारे मुसीबतों का खात्मा कर पाएंगे? यह सवाल शरद पवार के लिए जो खड़ा हो रहा है, यह सवाल इसलिए भी खड़ा हो रहा है क्योंकि इनके जितने भी समर्थक हैं वह शरद पवार की परेशानी को देख करके सदमे में हैं। अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी मुंबई से शिरडी और मुंबई से सोलापुर तक दो अंतर्राज्यीय वंदे भारत एक्सप्रेसवे को हरी झंडी दिखाएंगे। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 10 फरवरी यानी शुक्रवार को मुंबई के दौरे पे आ रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी मुंबई के छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल से दो वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाएंगे। उसके बाद दोनों ट्रेनें रवाना होंगी। इन ट्रेनों को मौजूदा रेलवे लाइनों पर तेज और आरामदायक यात्रा के लिए डिजाइन किया गया है। यह पहला पूरी तरह से भारतीय सेमी स्पीड ट्रेन है। इस ट्रेन की खासियत full AC, wifi, updated suspension, pushback सीटें होने वाली हैं। देखिए दोस्तों, नरेंद्र मोदी जी ने अपने भाषण में भी यह बात कहा था कि मेरे ऊपर 140 करोड़ देश की जनता का भरोसा है, वह मैं टूटने नहीं दूंगा। विपक्षी दल पूरी तरीके से सीना पीट रही थी कि नरेंद्र मोदी जी के अंदर इतना आत्मविश्वास कैसे है, लेकिन गोदी मीडिया दिन और रात जो सीना पीट रही है, उनके ऊपर जो सांप लोट रहा है, आगे जाकर के कहीं उनके ही ऊपर सांप लोटने लगे और उनको सांप डस ले तो दोबारा उठने के लायक भी नहीं रहेंगे। ऐसे लोग देश को तोड़ने का काम करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी 10 फरवरी को वंदे भारत ट्रेन का उद्घाटन करने और मरोल में एक कार्यक्रम में भाग लेने के लिए मुंबई होंगे। पूरे मुंबई में पुलिस के इंतजाम किए गए हैं। मुंबई पुलिस को पहले ही अलर्ट कर दिया गया है और मंगलवार को ऑल आउट ऑपरेशन चलाया गया।
और इस संबंध में वरिष्ठों की एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग बैठक हुई। सुरक्षा के लिहाज से मुंबई पुलिस उनके स्वागत के लिए तैयार है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मरोल आगमन से पहले मुंबई नगर निगम और मुंबई पुलिस द्वारा तैयारियां की गई है। मरोल इलाका बड़ा स्लम एरिया होने के कारण मोदी के दौरे को लेकर के पुलिस के लिए बड़ी चुनौती होने वाली है। अब इसलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मरोल दौरे के लिए मुंबई पुलिस के 1000 जवानों को तैनात किया गया है। मोदी के निपटारे के लिए मुंबई पुलिस के 5 डीसीपी, 200 अधिकारी, 800 प्रवर्तक तैनात किए गए हैं। आज मैं आपको यह चीजें दिखाने जा रहा हूं। जो चीजें मैं आपको दिखा रहा हूं वो गोदी मीडिया आपको कभी नहीं दिखाएगा। वह हमेशा बीजेपी के खिलाफ आपको भड़काएगा। वह हमेशा चाहता है कि बीजेपी भारत में कभी नहीं रहे और हमेशा उनके नकारात्मकता चीजों को दिखाने की कोशिश करती है। सकारात्मकता में भी गोदी मीडिया जिस तरीके से इस भारत देश में काम कर रही है वह भारत को तोड़ने का काम कर रही है, जोड़ने का काम नहीं कर रही है। चंद फायदे के लिए यह लोग बिकाऊ मीडिया लोग अपने आप को जिस तरीके से देश के हित में बात करते हैं और यह बोलते हैं कि मैं हमेशा देश के हित में ही पत्रकारिता करता हूं, तो ऐसे लोग सिर्फ और सिर्फ इस भारत देश में नकारात्मकता के अलावा और कुछ नहीं फैला सकते हैं। आज देखिए कि किस तरीके से जो महाराष्ट्र में मुंबई दिल्ली एक्सप्रेसवे हाईवे में जो बढ़ावा हुआ है, जो डेवलपमेंट हुआ है, वह कभी भी गोदी मीडिया को नहीं दिखेगा, वह मैं आपको दिखाऊंगा। नितिन गडकरी जी ने दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे की कुछ तस्वीरें ट्वीट की है। यह 1386 किलोमीटर की लंबाई के साथ भारत का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे है। यह फोटो देखिए दोस्तों, यह फोटो गोदी मीडिया को नहीं दिखेगी और यह कभी आपको नहीं दिखाएंगे। यह सवाल, यह चप्पल चोर लोग इतने निचले स्तर के हो चुके हैं कि देश में कुछ अच्छी अर्थव्यवस्था भी हो रही है, कुछ डेवलपमेंट भी हो रहा है, तो यह लोग उसे निगेटिव बना करके दिखाते हैं और यह जताते हैं कि भाजपा इस देश में तो कुछ काम कर ही नहीं रही है, वह निकम्मी बैठी हुई है, सारा काम तो ये गोदी मीडिया ही कर रहे हैं ना। तो क्या इस पर कहना है गोदी मीडिया वालों का? इस फोटो पे जरूर इस वीडियो को देख करके बताना। और कम होगी मुंबई दिल्ली की दूरी, 24 की जगह 12 घंटे में तय की जा सकेगी दूरी। 1386 किलोमीटर की लंबाई वाला यह एक्सप्रेसवे भारत का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे है, जो राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली और वित्तीय राजधानी मुंबई के बीच जुड़ा हुआ है। एक्सप्रेसवे दिल्ली के साथ हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र से होकर के गुजरेगा। नितिन गडकरी जी ने यह भी कहा कि सरकार दुनिया में सबसे तेजी से विकसित होने वाला एक्सप्रेसवे बना रही है। जर्मन तकनीकी से बनाया गया है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे 50 साल तक बरकरार रहेगा। यात्रियों की सुरक्षा के लिए हर 500 मीटर पर सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएंगे। और यह काम तो आपने देख लिया। अब आते हैं उद्धव ठाकरे की सरकार पे। आदित्य ठाकरे जो यह आरोप लगा रहे हैं शिंदे जी के ऊपर कि सीमेंट कंक्रीट में घोटाला हुआ है, लेकिन कभी भी आदित्य ठाकरे यह नहीं कहेंगे कि नितिन गडकरी जी ने इतना अच्छा काम किया। कभी उनका समर्थन नहीं करेंगे, उनके बारे में कुछ अच्छी बातें नहीं कहेंगे। यह तो इनकी फितरत है, यह कभी तारीफ कर नहीं सकते हैं, यह हमेशा विरोध करेंगे। लेकिन सत्यता तो इस भारत देश की जनता देख रही है ना। अब जब महाविकास अघाड़ी की सरकार थी तो महाराष्ट्र में ट्रैफिक की समस्या बहुत ज्यादा थी। आपको बता दें कि इसके चलते बहुत सारे गरीब लोग जो एम्बुलेंस में होते थे उनकी जानें चली जाती थी, सिर्फ ट्रैफिक की वजह से दोस्तों, सिर्फ ट्रैफिक की वजह से। लेकिन इस समस्या पर उद्धव ठाकरे की सरकार ने, महाविकास अघाड़ी की सरकार ने कभी नहीं सोचा, कभी नहीं बात किया। अब शिंदे फडणवीस की सरकार आई है तो ट्रैफिक की समस्या जो है वह पूरी तरीके से खत्म करने की कोशिश में है। आज, आज दोस्तों एकनाथ शिंदे जी ने जो बड़ा उद्घाटन किया है और इससे पूरे महाराष्ट्र की जनता जो है वो गदगद हो चुकी है, वह एकनाथ शिंदे जी के समर्थन कर रही है। ठाणे मुंबई शहरों को जोड़ने वाले कोपरी ब्रिज का उद्घाटन मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे जी ने किया। कोपरी ब्रिज को Mumbai metropolitan region development authority यानी एमएमआरडीए के तहत बनाया गया है। कोपरी पुल ठाणे में ट्रैफिक जाम करने की समस्या को कुछ हद तक कम करने में मदद करेगा। ठाणे, घोड़बंदर, भिवंडी, नासिक, कल्याण, डोंबिवली से बड़ी संख्या में यात्री और यात्री इस कोने के पुल से मुंबई की ओर जाते हैं, लेकिन पुल नहीं होने के कारण इस पुल के पास, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, और टोल प्लाजा के पास भीषण जाम लग जाता है। लेकिन अब इस पुल के खुल जाने से यात्रियों को राहत मिलेगा। दोस्तों, यह कभी भी न संजय राउत को दिखेगा, न आदित्य ठाकरे को दिखेगा, न उद्धव ठाकरे को दिखेगा, न शरद पवार को दिखेगा। और जो नए वंचित बहुजन अघाड़ी के अध्यक्ष हैं प्रकाश अंबेडकर, उनको भी ये सारी चीजें नहीं दिखेंगी। एकनाथ शिंदे फडणवीस सरकार का जो अच्छा काम होता है वो नहीं दिखेगा। ये सिर्फ और सिर्फ शिंदे फडणवीस का विरोध करना जानते हैं। लेकिन महाराष्ट्र में जिस तरीके का डेवलपमेंट हो रहा है और शिंदे फडणवीस सरकार कर रही है, उसको भी नजर, नजरअंदाज कर देते हैं। यह लोग कम से कम जो आंखों के सामने सच्चाई है उसको एक्सेप्ट करना सीखिए। लेकिन विपक्ष की सरकार ने तो ठान करके रखा है कि आप कितना भी अच्छा काम करोगे हम तो उसका विरोध ही करेंगे। इससे पता चलता है कि आपको जनता पूरी तरीके से मूर्ख समझती है कि यह कैसा इंसान है कि इतना अच्छा काम कर रहा है महाराष्ट्र में, फिर भी उसका विरोध करते हैं। ऐसे लोग अपनी सरकार में तो कभी कुछ किया नहीं सिवाय वसूली और भ्रष्टाचारी के, और जो सरकार अच्छा काम कर रही है उसका भी विरोध कर रहे हैं।